दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल ALWAYS WINNER में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे इंडिया वर्सेस बांग्लादेश के बीच जो फर्स्ट ओडीआई मैच खेले जाने वाला है। दोस्तों इस मैच की डिटेल इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में प्रोवाइड करने वाला हूँ। लेकिन सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे My11Circle ऐप के बारे में। तो बता दोस्तों My11Circle एक बेहतरीन ऐप है जहाँ पे आपको डेली हर मैच में आपको एसयूवी कार जीतने का मौका मिलता है। उसके साथ ही साथ दोस्तों आपको बीस परसेंट एक्स्ट्रा कैश मिलता है फर्स्ट डिपॉजिट पे। अब दोस्तों अगर आप मुझसे पूछेंगे कि भाई सच में कोई एसयूवी कार विन करता है तो मैं आपको कहूँगा कि डेली यहाँ पे कोई ना कोई एसयूवी कार विन कर सक करता है दोस्तों। और साथ ही साथ बता दोस्तों यहाँ पे रिसेंटली चिराग कुमार प्रजापति जो कि गुजरात के रहने वाले हैं, इन्होंने एसयूवी कार विन की है। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आपको My11Circle ऐप को इंस्टॉल करना चाहिए और आप एसयूवी कार विन कर सकते हैं। दोस्तों My11Circle की जो लिंक है, लिंक मैंने दोस्तों डिस्क्रिप्शन में दी है। साथ ही साथ आप जाओगे फर्स्ट comment पे क्लिक करोगे तो आपके सामने My11Circle ऐप की लिंक ओपन होगी। दोस्तों लिंक पे क्लिक कीजिए, My11Circle ऐप को इंस्टॉल कीजिए और आज मैं इस मैच में एसयूवी कार जीतने के लिए प्ले करने वाला हूँ, तो आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आपको भी प्ले करना चाहिए। दोस्तों अब बात करेंगे दोस्तों Telegram चैनल की, तो हमेशा की तरह Telegram चैनल के लिंक दोस्तों comment सेक्शन में यदि आप जाएंगे फर्स्ट comment पे क्लिक करोगे तो आपके सामने My11Circle ऐप की लिंक ओपन होगी। दोस्तों बिल्कुल उसके नीचे आपको Telegram चैनल की लिंक मिलेगी, लिंक पे क्लिक करके आप सीधे हमारी Telegram चैनल पे ज्वाइन हो सकते हैं दोस्तों। अब दोस्तों अगर हम बात करेंगे इस मैच में आपको इन्वेस्टमेंट कितना करना चाहिए। देखिए बेसिकली अगर इन्वेस्टमेंट आपको करना है तो आपको इन्वेस्टमेंट टॉस पे डिपेंड करके ही करना होगा। जैसे देखिए यहाँ पे अगर पिच की बात करेंगे तो आपको बता दूं यहाँ पे पिच बॉलिंग पिच बताई गई है और इस पिच पे बॉलर्स को सपोर्ट मिलता है, जो भी मैंने पिच रिपोर्ट निकाली है। देखिए इंडिया की टीम अगर पहले बॉलिंग करने का डिसीजन लेती है और इंडिया की टीम का बैटिंग बॉलिंग लाइनअप काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है, साथ ही साथ बैटिंग लाइनअप भी स्ट्रांग है, तो इंडिया की टीम पहले बॉलिंग करने का डिसीजन लेती है तो आपका इन्वेस्टमेंट दोस्तों हाई होना चाहिए। साथ ही साथ इंडिया की टीम अगर पहले बैटिंग करने का डिसीजन लेती है तो आपका इन्वेस्टमेंट दोस्तों मीडियम रहना चाहिए। अब दोस्तों जो भी हम टीम बनाने वाले, जो भी मैं टीम आपको बनाकर दिखाने वाला हूँ, वो टीम देखकर आपका दिल हंड्रेड परसेंट खुश हो जाएगा, इसकी गारंटी मैं लेता हूँ दोस्तों। अब बात अगर करेंगे दोस्तों यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन की जो हमें कंप्लीट करनी होगी, तो यहाँ पे <clears throat> सबसे पहले हमें ये देखना होगा कि जो वेन्यू है, वेन्यू की अगर बात करेंगे तो शेरे बांग्ला नेशनल स्टेडियम है ढाका का। ग्यारह बज के तीस मिनट पे मैच स्टार्ट होगा दोस्तों, आपको ग्यारह बजे ऑनलाइन रहना होगा। और साथ ही साथ पिच रिपोर्ट की बात करेंगे तो यहाँ पे जो ओडीआई खेले गए रिसेंटली दो हज़ार इक्कीस में तीन मैचेस खेले गए थे बांग्लादेश और श्रीलंका, और एवरेज जो स्कोर है दो सौ पचास का एवरेज स्कोर है। लेकिन मुझे लगता है कि इंडिया की टीम अगर बैटिंग करने का डिसीजन लेती है तो आपको दो सौ सत्तर से लेकर तीन सौ के बीच में स्कोर देखने को मिलेगा। लेकिन अगर बांग्लादेश की टीम पहले बैटिंग करने का डिसीजन लेती है तो फिर आपको जो स्कोर देखने को मिलेगा दो सौ से लेकर दो सौ पचास के बीच में आपको स्कोर देखने को मिल सकता है। अब दोस्तों मैं आपको पिच रिपोर्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छी तरह से समझा देता हूँ। सबसे पहले हमें यह देखना होगा कि इस पिच पे जो टीम पहले बैटिंग करती है उसका स्कोर कितना बनता है। देखिए बांग्लादेश वर्सेस श्रीलंका के बीच तीन मैचेस खेले गए थे, इसी साल में खेले गए थे तेईस, पच्चीस और अट्ठाईस मई में।
तो आप देख सकते हैं इस साल नहीं दोस्तों 2021 में खेले गए थे, 2022 में कोई यहाँ पे मैच नहीं खेला गया इस पिच पे। और देखिए यहाँ पे बांग्लादेश की बात करेंगे तो हम यहाँ पे 260 का स्कोर पकड़ लेते हैं, 257 का है दोस्तों, हम यहाँ पे 250 का पकड़ लेते हैं और दोस्तों यहाँ पे हम जो है वो 280 का पकड़ लेते हैं, ठीक है। तो जो एवरेज स्कोर है इस पिच का वो 250 से लेकर 270 के बीच में एवरेज स्कोर बन रहा है। अब सेकंड इनिंग की अगर बात करेंगे तो आप देख सकते हैं सेकंड इनिंग में ज़्यादा स्कोर नहीं बना, यहाँ पे भी उतना स्कोर नहीं बना और यहाँ पे भी स्कोर नहीं बना। तो लास्ट के तीनों ही मैचेस में सेकंड इनिंग वाली टीम ने, जिस टीम ने सेकंड इनिंग में बैटिंग की उसने मैच हारे हैं। अब दोस्तों ये तो हमने देख लिया कि बैटिंग जो भी टीम फर्स्ट करती है उसने यहाँ पे जीतने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हाई हैं। साथ ही साथ जो टीम पहले बैटिंग फर्स्ट करती है उसका स्कोर 250 से लेकर ऊपर बन सकता है। अब दोस्तों हमें ये देखना होगा कि जो टीम पहले बैटिंग फर्स्ट करती है उसके कितने विकेट जाते हैं, जो सेकंड इनिंग में बैटिंग करती है उसके कितने विकेट जाते हैं। तो देखिए यहाँ पे बता दूं दोस्तों यहाँ पे छः विकेट गए, यहाँ पे दोस्तों पूरे 10 विकेट गए और दोस्तों यहाँ पे 6 विकेट गए। कहने का मतलब क्या है कि बॉलर्स को सपोर्ट मिल रहा है। अगर मान लीजिए कि 250 रन पे अगर 7 विकेट जाते तो हम कहेंगे कि बैट्समैन को भी सपोर्ट मिला, बॉलर्स को भी सपोर्ट मिला, लेकिन 250 रन पे पूरे 10 विकेट जाते तो हम कहेंगे कि यहाँ पे ओडीआई में पूरी तरह से बॉलर्स को सपोर्ट मिला। अब सेकंड इनिंग की बात करेंगे तो 10 विकेट, यहाँ पे 9 विकेट और यहाँ पे 10 विकेट। तो ये जो पिच है दोस्तों बॉलिंग पिच है, मुझे लगता है बॉलर्स को सपोर्ट मिलेगा। लेकिन इंडिया की टीम अगर पहले बॉलिंग करने का डिसीजन लेगी तो आपको यहाँ पे देखा जाए तो बांग्लादेश का उतना स्कोर देखने को नहीं मिलेगा, शायद आपको 230 या 240 तक का स्कोर देखने को मिलेगा और इंडिया की टीम पूरी तरह से इनको ऑल आउट कर सकती है। अगर बात करेंगे बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने लास्ट के तीनों ही मैचेस में जो जो कि 2021 में खेले गए थे, तीनों ही मैचेस विन किए थे दोस्तों। पेसर वर्सेस स्पिनर की बात करेंगे तो यहाँ पे बता दोस्तों कि यहाँ पे जो पिच पे स्पिनर को भी सपोर्ट मिलता है, साथ ही साथ पेसर को भी सपोर्ट मिलता है। ऐसा नहीं है दोस्तों कि यहाँ पे सिर्फ पेसर को ही सपोर्ट मिलेगा या फिर स्पिनर को ही सपोर्ट मिलेगा, इक्वली सपोर्ट मिलता है। तो यहाँ पे मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि देखिए यहाँ पे शकीब अल हसन भी विकेट निकाल सकते हैं, साथ ही साथ यहाँ पे वॉशिंगटन सुंदर, अक्षर पटेल भी विकेट निकाल सकते हैं। और मुझे लगता है कि स्पिनर को जितना सपोर्ट मिलेगा उतना ही दोस्तों यहाँ पे पेसर को सपोर्ट मिलेगा। यहाँ पे मोहम्मद सिराज जो है वो भी विकेट निकाल सकते हैं, साथ ही साथ यहाँ पे हसन महमूद भी विकेट निकाल सकते हैं, दीपक चहर भी विकेट निकाल सकते हैं। तो पेसर को जितना सपोर्ट मिलेगा उतना ही दोस्तों स्पिनर को भी सपोर्ट मिल सकता है। ओवरऑल मैचेस की बात करेंगे 112 में से बैटिंग फर्स्ट करने वाली 53 और बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने 59 मैचेस विन किए। इंटरनेशनल टी ट्वेंटी की बात करेंगे दोस्तों इस पिच पे 370 का जो स्कोर है दोस्तों वो इंडिया का ही है और सबसे लोएस्ट स्कोर यहाँ पे बांग्लादेश का है। और आप देख सकते हैं स्कोरिंग पैटर्न की बात करेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा जो स्कोर बनता है वो 200 से लेकर दोस्तों 250 के बीच में ही स्कोर बनता है। टीम न्यूज़ की बात करेंगे तो आप देख सकते हैं मोहम्मद शमी तीनों ही मैचेस में नहीं खेलेंगे जो कि ओडीआई मैचेस होने वाले, उनके जगह पे उमरान मलिक इस मैच में प्ले कर सकते हैं। इंडिया की अगर बात करें, सॉरी अगर बात करेंगे यहाँ पे तो अगर इंडियन टीम चाहे तो यहाँ पे कुलदीप सेन को जो है वो स्थान दिया जा सकता है जो कि इस मैच में डेब्यू कर सकते हैं। दोस्तों अगर बात करेंगे तो शार्दुल ठाकुर, दीपक चहर इन दोनों में से कोई एक प्ले कर सकता है या फिर दोनों ही इस मैच में प्ले कर सकते हैं।
बांग्लादेश की अगर बात करेंगे तो तमीम इकबाल है और टास्किन अहमद है, ये दोनों ही इस मैच में प्ले नहीं करने वाले हैं। अब बैट्समैन वर्सेस बॉलर की बात करेंगे तो दोस्तों ये इस तरह से प्लेइंग इलेवन हो सकता है। अगर आपको प्लेइंग इलेवन चेक करना है तो मैं आपको बता दूं कि आपको ई एस पी एन ऐप पे जाना चाहिए, आपको कोई भी नहीं बताएगा। मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि अगर आपके मन में कुछ डाउट होगा कि यार प्लेइंग इलेवन सही नहीं है तो ई एस पी एन पे जाइए, आपको ये प्लेइंग इलेवन दिखेगा। हो सकता है कि इसमें कुछ चेंजेस हो, एक या फिर दो चेंजेस हो, लेकिन यही प्लेइंग इलेवन दोस्तों अभी आया हुआ है। तो देखिए यहाँ पे इंडिया की अगर बात करेंगे तो आपको बता दूं इंडिया के पास पाँच मेन बॉलर है और छः मेन बैट्समैन है दोस्तों। ऐसे में हम बॉलर्स की बात करेंगे तो मोहम्मद सिराज, दीपक चहर, शार्दुल ठाकुर, अक्षर पटेल, वॉशिंगटन सुंदर, ये पूरे दस दस ओवर कंप्लीट करके यहाँ पे देखा जाए दोस्तों ये पांचों ही बॉलर दस दस ओवर कंप्लीट करके पचास ओवर कंप्लीट करेंगे। इस तरह से दोस्तों इंडिया के पचास ओवर कंप्लीट हो सकते हैं। बांग्लादेश की बात करेंगे तो इनके पास बॉलर्स की कमी नहीं है दोस्तों और ज़्यादा से ज़्यादा इनके पास स्पिनर है। इबादत हुसैन, मुस्तफिजुर रहमान, हसन महमूद, मेहंदी हसन मिराज, ये चार बॉलर ऐसे हो गए जो पूरे दस दस ओवर कंप्लीट करके चालीस ओवर कंप्लीट करेंगे। उसके बाद दोस्तों शकीब अल हसन पाँच ओवर कंप्लीट कर सकते हैं, मोहम्मदुल्लाह या फिर आफिफ हुसैन, इन दोनों में से कोई एक बॉलर ऐसा होगा, प्लेयर ऐसा होगा जो पाँच ओवर कंप्लीट कर सकते हैं। इस तरह से दोस्तों इनके पास जो है मतलब इनके पचास ओवर कंप्लीट हो सकते हैं। स्कोर कार्ड की बात करेंगे दोस्तों तो आप चाहे तो यहाँ पे वीडियो पॉज करके स्क्रीनशॉट निकाल सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। और देखिए दोस्तों यहाँ पे जो भी मैंने स्क्रीनशॉट निकाल मतलब यहाँ पे स्कोर कार्ड निकाला है ये सिर्फ और सिर्फ ओडीआई मैच का ही रिकॉर्ड है दोस्तों, और किसी मैच का टी ट्वेंटी का मैंने रिकॉर्ड यहाँ पे नहीं निकाला है, तो ये आपको ध्यान में रखना होगा। अब दोस्तों यहाँ पे अगर बात करेंगे बांग्लादेश की तो इबादत हुसैन का अगर देखा जाए तो इन्होंने सिर्फ एक ही ओडीआई मैच खेला है और लेकिन उससे पहले इन्होंने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैचेस खेले। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने इबादत हुसैन का लास्ट के जो मैचेस थे दोस्तों चार मैचेस, इनका टी ट्वेंटी इंटरनेशनल का रिकॉर्ड निकाला है, लेकिन सिर्फ इन्होंने एक ही ओडीआई मैच खेला है, तो ये आपको थोड़ा बहुत ध्यान में रखना होगा। प्लेयर सिलेक्शन की बात करेंगे तो हमारे पास दोस्तों तीन ऑप्शन है, एक तो है के राहुल है, उसके बाद मुस्तफिजुर रहमान दोस्तों, यहाँ पे ऋषभ पंत है। अब दोस्तों अगर मैं आपसे ये कहूँगा कि के राहुल को आपको ड्रॉप करना है तो आप कहेंगे कि भाई पागल हो, के राहुल को क्यों ड्रॉप करना चाहिए? अगर सत्तर परसेंट से ज़्यादा लोग के राहुल को पिक कर रहे हैं तो कुछ ना कुछ तो रीज़न होगा। तो मैं आपसे कहूँगा कि के राहुल को क्यों ड्रॉप करना चाहिए ये मैं आपको पहले बता देता हूँ। देखिए सबसे पहले अगर बात करेंगे तो विकेट कीपिंग जो कर रहे हैं वो ऋषभ पंत कर रहे हैं, के राहुल विकेट कीपिंग नहीं करेंगे, तो विकेट कीपिंग से के राहुल पॉइंट नहीं देंगे। और के राहुल की बात करेंगे ये फिफ्थ नंबर बैटिंग करने के लिए आएंगे। अब मैं आपको जो समझाने वाला हूँ वो आपको ध्यान से समझना होगा, ठीक है। देखिए सबसे पहले बात करेंगे मुशफिकुर रहीम की, तो ये फोर्थ नंबर पे आएंगे और इनका प्रदर्शन अच्छा हो या ना हो हमें मुशफिकुर रहीम को ही टीम में लेना है। अब के राहुल की बात करेंगे और ऋषभ पंत की बात करेंगे तो ऋषभ पंत को हम ड्रॉप करेंगे क्योंकि इनका प्रदर्शन उतना अच्छा नहीं चल रहा है। के राहुल को क्यों ड्रॉप करना चाहिए? देखिए इंडिया की टीम की अगर बैटिंग लाइनअप की बात करेंगे तो इंडिया का बैटिंग लाइनअप काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है। और देखिए ये जो पिच है, ये पिच जो है वो बॉलिंग पिच है, ऐसे में बॉलर्स को सपोर्ट मिलेगा। तो मुझे लगता है दोस्तों अगर इंडिया की टीम बॉलिंग करने का डिसीजन लेती है तो मोहम्मद सिराज, दीपक चहर, शार्दुल ठाकुर जैसे जो पेसर है वो विकेट निकालेंगे। साथ ही साथ हमारी टीम में वॉशिंगटन सुंदर हो गए, तो हमारे पास चार ऐसे प्लेयर हो गए जो विकेट निकालेंगे। और मान लीजिए कि दो सौ रन पे अगर यहाँ पे बांग्लादेश की टीम ऑल आउट हो जाती है तो हमारे सभी बॉलर विकेट निकालेंगे। और उसके बाद अगर 200 रन की बात करेंगे तो रोहित शर्मा अगर टिक गए और शिखर धवन, उसके बाद विराट कोहली, उसके बाद श्रेयस अय्यर, ये चार बैट्समैन अगर यहाँ पे 200 रन कंप्लीट कर सकते हैं और विकेट नहीं जाता है तो मुझे लगता है दोस्तों कि यहाँ पे के राहुल को बैटिंग करने का मौका नहीं मिलेगा और बैटिंग करने का मौका भी मिलेगा तो शायद 25 या फिर 30 रन बनाने होंगे। तो इस तरह से मैंने सोचा है, आप अपनी सोच अलग कर सकते हैं दोस्तों और अपनी तरह से सोच सकते हैं। तो मुझे लगता है दोस्तों इस तरह से मैंने यहाँ पे के राहुल को इसीलिए ड्रॉप किया दोस्तों। और के राहुल को ड्रॉप करने का डिसीजन मैंने इसलिए भी लिया क्योंकि के राहुल को अगर मुझे ड्रॉप करना है तो के राहुल की जगह पे मैं किसी और प्लेयर को ट्राई कर सकता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं शार्दुल ठाकुर को सिर्फ सोलह परसेंट लोगों ने पिक किया है, लेकिन मुझे लगता है कि बॉलिंग पीछे तो शार्दुल ठाकुर कम से कम एक से लेकर दो विकेट निकाल सकते हैं और शायद यहाँ पे के राहुल को बैटिंग मिले, लेकिन शार्दुल ठाकुर जितने पॉइंट दे, मान लीजिए शार्दुल ठाकुर ने 50 पॉइंट दे तो हो सकता है के राहुल उतना ज़्यादा पॉइंट ना दे क्योंकि विकेट कीपिंग नहीं करेंगे और साथ ही साथ सिर्फ बैटिंग से पॉइंट देंगे, तो आपको काफ़ी ज़्यादा दिमाग लगाना पड़ेगा। लेकिन मैंने आपको समझा दिया कि के राहुल को हमने क्यों ड्रॉप किया, मुशफिकुर रहीम को हमने पिक किया, ऋषभ पंत एक अच्छे ऑप्शन नहीं हो गए तो स्मॉल लीग के लिए हमने ऋषभ पंत को दोस्तों यहाँ पे ड्रॉप किया है। के राहुल जो है फिफ्थ नंबर बैटिंग करने के लिए आएंगे। अगर के राहुल फोर्थ नंबर पे आएंगे तो फिर एक अच्छे ऑप्शन हो गए दोस्तों, ठीक है। लेकिन फिफ्थ नंबर पे आएंगे तो मुझे लगता है कि जो हमारे पास मेन प्लेयर है यहाँ पे शिखर धवन है, उसके बाद रोहित शर्मा है, विराट कोहली है दोस्तों, श्रेयस अय्यर है, चार बैट्समैन ऐसे हैं दोस्तों जो स्कोर कंप्लीट कर सकते हैं अगर विकेट नहीं जाएंगे तो। अब दोस्तों बैटिंग सेक्शन की बात करेंगे तो हमारे पास टोटल आठ ऑप्शन अवेलेबल है, आप देख सकते हैं आठ ऑप्शन अवेलेबल है। कौन किस नंबर पे आएंगे ये मैं आपको सबसे पहले बता देता हूँ। विराट कोहली थर्ड नंबर पे आएंगे, लिटन दास यहाँ पे ओपन करेंगे, रोहित शर्मा ओपन करेंगे, उसके बाद शिखर धवन ओपन करेंगे, श्रेयस अय्यर यहाँ पे फोर्थ नंबर पे, आफिफ हुसैन सिक्स नंबर पे आ सकते हैं, अनामुल हक ओपन करेंगे और आसिर अली की बात करेंगे दोस्तों सेवन नंबर पे आएंगे। अब यहाँ पे भी आपको रिस्क लेना होगा, रिस्क अगर आप नहीं लोगे तो हंड्रेड परसेंट आप हारोगे और अगर रिस्क लोगे तो एक तो आप जीतोगे या हारोगे, लेकिन इस मैच में रिस्क लेना इंपॉर्टेंट होगा। विराट कोहली, लिटन दास इन दोनों को पिक करूंगा, शिखर धवन और यहाँ पे श्रेयस अय्यर को पिक करूंगा। अब दोस्तों रोहित शर्मा को क्यों ड्रॉप करना है ये रीजन मैं आपको बता देता हूँ। देखिए इंडिया की टीम अगर पहले बैटिंग करेगी तो रोहित शर्मा को ड्रॉप करना इंपॉर्टेंट होगा। इसके पीछे का दोस्तों रीजन मैं आपको बता देता हूँ। देखिए विराट कोहली का अगर प्रदर्शन देखा जाए तो तीनों ही मैचेस में, तीन के यहाँ पे चार मैचेस की अगर बात करेंगे, चारों ही मैचेस में जो कि रिसेंटली मैचेस खेले गए तो विराट कोहली का प्रदर्शन काफ़ी ज़्यादा गलत रहा है। बीस के ऊपर भी इन्होंने स्कोर नहीं बनाया, ठीक है। उसके बाद दोस्तों बात करेंगे इंडिया के बैट्समैन की हम बात करेंगे, उसके बाद हम यहाँ पे जो है बांग्लादेश के बैट्समैन की बात करेंगे। रोहित शर्मा की बात करेंगे, ओपन करेंगे, लास्ट के दो मैचेस में फ्लॉप, यहाँ पे भी फ्लॉप, लेकिन 76 रन की बड़ी पारी खेल चुके हैं। तो ऐसे में दोस्तों अगर इंडिया की टीम बैटिंग करने का डिसीजन लेती है और रोहित शर्मा का फॉर्म उतना अच्छा नहीं चल रहा है, विराट कोहली का भी अच्छा फॉर्म नहीं चल रहा है, लेकिन मुझे विराट कोहली पे ट्रस्ट है। और देखिए दोस्तों ये जो बॉलिंग पिच है तो हम ये नहीं कह सकते यार कि बांग्लादेश के बॉलर विकेट नहीं निकालेंगे, बिल्कुल बांग्लादेश के भी बॉलर विकेट निकाल सकते हैं। ऐसे में दोस्तों हसन महमूद है, उसके बाद मुस्तफिजुर रहमान है और साथ ही साथ देखा जाए दोस्तों तो यहाँ पे मेहंदी हसन मिराज, ये भी बॉलर ऐसे जो विकेट निकाल सकते हैं। तो अगर रोहित शर्मा की विकेट चली गई तो हमारा एक प्लेयर दोस्तों फ्लॉप हो सकता है। इसलिए दोस्तों मैंने यहाँ पे काफ़ी बड़ा रिस्क लिया और रोहित शर्मा को ड्रॉप किया है। आप अगर चाहते हैं तो रोहित शर्मा को पिक कर सकते हैं।
उसके बाद दोस्तों बात करेंगे शिखर धवन को पिक करना है। श्रेयस अय्यर काफ़ी ज़्यादा अच्छे फॉर्म में है, क्योंकि देखिए इंडिया वर्सेस न्यूजीलैंड की जो मैचेस थी ना, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 49 और 80 रन की बड़ी पारी खेली थी। आफिफ हुसैन की बात करेंगे, इनको आप ट्राई कर सकते हैं जो कि सिक्स नंबर पे आएंगे। साथ ही साथ अनामुल हक जो कि ओपन करेंगे और यासिर अली की बात करेंगे सेवन नंबर पे। अब देखिए दोस्तों मैं आपको दो चीज़ें बताने वाला हूँ। देखिए सबसे पहले बात करेंगे, हमने लिटन दास को पिक किया अपनी टीम में, ठीक है। लिटन दास को पिक करने के बाद हम यहाँ पे अनामुल हक को पिक कर सकते हैं, दोनों में से किसी एक को पिक कर सकते हैं। इंडिया के जो बॉलिंग लाइनअप है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है। देखिए लिटन दास और अनामुल हक ये दोनों ही ओपन करेंगे। वीडियो थोड़ा लंबा होगा लेकिन चलेगा, इन्फॉर्मेशन मैं आपको टॉप क्लास के प्रोवाइड करूंगा। देखिए अनामुल हक और यहाँ पे लिटन दास ये दोनों ओपन करेंगे। अब देखा जाए दोस्तों तो यहाँ पे लिटन दास का भी प्रदर्शन अच्छा है, अनामुल हक का भी प्रदर्शन अच्छा है। और मुझे ट्रस्ट है दोस्तों कि लिटन दास यहाँ पे तकरीबन 25 रन बनाएंगे और 25 रन बना के ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट दे सकते हैं। लेकिन अगर अनामुल हक यहाँ पे आउट हो गए तो शायद यहाँ पे कुछ अच्छा नहीं होगा। और अगर इंडिया की टीम पहले बॉलिंग करने का डिसीजन लेती है और अगर फाइनल पिच रिपोर्ट में हमें पता चलता है कि यार पेसर को यहाँ पे स्पिनर को सपोर्ट मिलेगा, तो हम लिटन दास और अनामुल हक इन दोनों को ड्रॉप करेंगे दोस्तों। और इनके जगह पे हम किसको पिक करेंगे मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ। हम लिटन दास को ड्रॉप करेंगे और इसके जगह पे दोस्तों हम आफिफ हुसैन को पिक करेंगे। आप कहेंगे कि भाई आफिफ हुसैन को पिक क्यों करना चाहिए? देखिए आफिफ हुसैन जो है वो आएंगे सिक्स नंबर पर, और अगर इनके दोनों ही ओपनिंग बैट्समैन फ्लॉप हो जाते तो आफिफ हुसैन बॉलिंग भी कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन अभी लास्ट के कुछ मैचेस में बॉलिंग नहीं की तो ये हमारा प्लस पॉइंट होगा। लेकिन इतना ज़्यादा दोस्तों हम रिस्क नहीं लेने वाले हैं। हम दोस्तों लिटन दास को पिक करेंगे, रोहित शर्मा को ड्रॉप करेंगे। अब दोस्तों बात करेंगे ऑलराउंडर सेक्शन की, तो यहाँ पे हमें देखना होगा कौन किस नंबर पे आने वाला है। सबसे पहले दोस्तों अगर हम बात करेंगे यहाँ पे तो आप देख सकते हैं शकीब अल हसन थर्ड नंबर पे आएंगे, वॉशिंगटन सुंदर सेवन नंबर पे, अक्षर पटेल एट नंबर पे, मोहम्मदुल्लाह फिफ्थ नंबर पे, मेहंदी हसन मिराज की बात करेंगे दोस्तों एट नंबर पे आएंगे। और मेरे हिसाब से मुझे लगता है दोस्तों कि यहाँ पे शकीब अल हसन, वॉशिंगटन सुंदर ये दोनों इंपॉर्टेंट हो गए। Shakib Al Hasan batting plus bowling से पॉइंट देंगे, वॉशिंगटन सुंदर सिर्फ बॉलिंग से पॉइंट देंगे। क्योंकि दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि वॉशिंगटन सुंदर सेवन नंबर पे आएंगे तो शायद इनको बैटिंग करने का मौका ना मिले, और अगर बैटिंग करने का मौका मिला तो इंडिया वर्सेस न्यूजीलैंड के मैच में फिफ्टी वन और थर्टी सेवन रन की पारी खेली है, तो इस मैच में भी अगर ये फोर्टी फाइव ओवर के बाद भी आते तो मुझे लगता है कि एक अच्छी पारी आपको देखने को मिलेगी, तो ये भी प्लस पॉइंट हो सकते हैं। अक्षर पटेल की बात करेंगे तो इनको हमें ड्रॉप करना पड़ेगा, हमारे पास दोस्तों कोई ऑप्शन नहीं है। मोहम्मदुल्लाह की बात करेंगे तो इनके बारे में मैं आपको आगे में बताने वाला हूँ। मेहंदी हसन मिराज को हम ड्रॉप करने वाले हैं। देखिए यहाँ पे बांग्लादेश की अगर बात करेंगे तो बांग्लादेश की तरफ से मोहम्मदुल्लाह और मेहंदी हसन मिराज ये दोनों प्लेयर इंपॉर्टेंट हो सकते हैं इस मैच के लिए, ठीक है। अब बॉलिंग सेक्शन की बात करेंगे तो हमारे पास जो बॉलर्स अवेलेबल है ये हमें देखना होगा। सबसे पहले इंडिया की बात करेंगे तो आप देख सकते हैं मोहम्मद सिराज, दीपक चहर, शार्दुल ठाकुर है। उसके बाद बांग्लादेश की बात करेंगे मुस्तफिजुर रहमान, हसन महमूद और यहाँ पे इबादत हुसैन है। अब दोस्तों अगर बात करेंगे तो मैं मोहम्मद सिराज को पिक करूंगा, उसके बाद दोस्तों मैं दीपक चहर, शार्दुल ठाकुर इन तीनों को ही पिक करूंगा। मतलब इंडिया की तरफ से मैं तीनों ही बॉलर को पिक करूंगा। अगर इंडिया की टीम बैटिंग करे या फिर इंडिया की टीम बॉलिंग करेंगे इससे कोई मतलब नहीं बनता है। मुझे लगता है कि इंडिया की टीम का बॉलिंग लाइनअप अच्छा है, इसलिए दोस्तों मैं इंडिया की टीम के तीनों ही बॉलर्स को पिक करूंगा। अब दोस्तों मुझे लगता है कि इंडिया की टीम अगर पहले बॉलिंग करने का डिसीजन लेती है तो मैं मुस्तफिजुर रहमान को ड्रॉप करूंगा और साथ ही साथ यहाँ पे मैं मोहम्मदुल्लाह को पिक करूंगा। अब आप कहेंगे कि भाई मोहम्मदुल्लाह को पिक क्यों करना चाहिए, रीज़न क्या है? तो बता दूं कि यहाँ पे मुस्तफिजुर रहमान सिर्फ और सिर्फ बॉलिंग से पॉइंट देंगे और अगर मुस्तफिजुर रहमान को विकेट नहीं मिला तो हमारा एक प्लेयर फ्लॉप हो जाएगा। बट मोहम्मदुल्लाह की बात अगर करेंगे तो मोहम्मदुल्लाह बॉलिंग भी कर सकते हैं और शायद दो से लेकर चार ओवर कंप्लीट कर सकते हैं। साथ ही साथ फिफ्थ नंबर पे आएंगे तो बैटिंग से हंड्रेड परसेंट पॉइंट दे सकते हैं। दोस्तों ये मैच रिस्की होगा, इसलिए दोस्तों हमने यहाँ पे रिस्क लिया मोहम्मदुल्लाह पे। अब मैं आपको कैप्टन वाइस कैप्टन भी दिखा देता हूँ, लेकिन उससे पहले दोस्तों बात करेंगे ओपनिंग एंड डेथ बॉलर्स की। तो मोहम्मद सिराज, दीपक चहर दोनों ओपनिंग बॉलिंग कर सकते हैं। दीपक चहर, शार्दुल ठाकुर और मोहम्मद सिराज डेथ बॉलिंग कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे बात करेंगे बांग्लादेश की, मैंने यहाँ पे न्यूजीलैंड लिखा है। बांग्लादेश की बात अगर करेंगे तो आप देख सकते हैं मुस्तफिजुर रहमान, हसन महमूद है, उसके बाद इबादत हुसैन, हसन महमूद, मुस्तफिजुर रहमान डेथ बॉलिंग कर सकते हैं। और यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि अगर यहाँ पे बांग्लादेश की टीम पहले बॉलिंग करने का डिसीजन लेती है तो मोहम्मदुल्लाह को ड्रॉप करके दोस्तों यहाँ पे मैं मुस्तफिजुर रहमान को या फिर इबादत हुसैन को या फिर हसन महमूद को पिक कर सकता हूँ। फिलहाल के लिए दोस्तों मैंने यहाँ पे मोहम्मदुल्लाह को पिक किया हुआ है। अब बात अगर करेंगे दोस्तों इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की, तो मुझे लगता है दस प्लेयर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया, ग्यारह प्लेयर पे रिस्क लेना होगा। तो हमने रोहित शर्मा को ड्रॉप किया है और रोहित शर्मा की जगह पे दोस्तों हमने यहाँ पे श्रेयस अय्यर को पिक किया है। साथ ही साथ रोहित शर्मा की जगह पे हमने किसको पिक किया दोस्तों, हमने यहाँ पे जो पिक किया है वो हमने शार्दुल ठाकुर को और दीपक चहर। दीपक चहर तो एक प्रकार रिस्क नहीं होगा, लेकिन शार्दुल ठाकुर थोड़ा बहुत रिस्की होगी, लेकिन मुझे लगता है कि शार्दुल ठाकुर विकेट निकाल सकते हैं। ग्रैंड लीग के प्लेयर्स की बात करेंगे तो ग्रैंड लीग का वीडियो जो दोस्तों जल्दी आएगा, उस वीडियो में ग्रैंड लीग का या फिर हम कह सकते हैं मेगा लीग का वीडियो, तो उस वीडियो में हम दोस्तों छह टीम्स बनाने वाले, कैप्टन वाइस कैप्टन किस तरह से बनाना है, टीम कॉम्बिनेशन किस तरह से बनाना है। तो अगर आप ग्रैंड लीग प्ले कर रहे हो या फिर मेगा लीग प्ले कर रहे हो तो उस वीडियो को देखना इंपॉर्टेंट होगा। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करेंगे स्मॉल लीग के लिए तो आप देख सकते हैं Virat Kohli, Rohit Sharma, Shakib Al Hasan, Shikhar Dhawan, Liton Das captain vice captain के लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकते हैं। अब दोस्तों हम अपने कैप्टन वाइस कैप्टन चूज करेंगे तो मैं आपको बता दूं कैप्टन मैं विराट कोहली को बनाने वाला हूं, वाइस कैप्टन की बात करेंगे तो मैं शकीब अल हसन को बनाऊंगा। देखिए दोस्तों हमने पहले ही काफ़ी ज़्यादा रिस्क लिया, तो विराट कोहली लास्ट के चारों ही मैचेस में फ्लॉप हुए, बीस के ऊपर इन्होंने कोई भी पारी नहीं खेली। बट मुझे ट्रस्ट है विराट कोहली की पे कि इस मैच पे थोड़ा थोड़ा होकर धीरे धीरे करके ये तकरीबन पचास के ऊपर पारी खेल सकते हैं। अगर खेलेंगे तो अच्छी बात है, या फिर फ्लॉप हो जाएगी तो हमारी टीम फ्लॉप हो जाएगी। अदरवाइज हमारे पास दोस्तों एक ऑप्शन ये भी है शिखर धवन, या फिर दोस्तों हम यहाँ पे श्रेयस अय्यर को भी पिक कर सकते हैं, जिन्होंने India versus New Zealand match में अच्छा प्रदर्शन किया था। लेकिन विराट कोहली को कैप्टन, शकीब अल हसन को वाइस कैप्टन इसलिए क्योंकि ये बैटिंग बैटिंग प्लस बॉलिंग से पॉइंट दे सकते हैं। मैं आपको टीम का प्रीव्यू दिखा देता हूँ। इस तरह से दोस्तों हमारी टीम होने वाली है। अब इस टीम में दोस्तों टॉस के बाद काफ़ी ज़्यादा चेंजेस होंगे। जैसे कि मान लीजिए कि इंडिया की टीम ने बॉलिंग करने का डिसीजन लिया और बॉलर्स को सपोर्ट मिलता है तो एक दो तीन ये हमारे पास बॉलर हो गए। Washington Sundar batting plus bowling से पॉइंट दे सकते हैं। तो दोस्तों हमने सिर्फ अक्षर पटेल को ड्रॉप किया जो कि हमें बॉलिंग सेक्शन से अवेलेबल नहीं होगी। लेकिन इंडिया की टीम अगर पहले बैटिंग करने का डिसीजन लेती है तो दोस्तों हम क्या करेंगे, हम टीम में थोड़ा बहुत चेंजेस करेंगे। शार्दुल ठाकुर को ड्रॉप करके दोस्तों हम यहाँ पे किसी और प्लेयर को पिक कर सकते हैं। जैसे हम यहाँ पे देखा जाए तो हम मुस्तफिजुर रहमान को पिक करेंगे और मोहम्मदुल्लाह को दोस्तों ड्रॉप करके दोस्तों हम यहाँ पे रोहित शर्मा को पिक करेंगे। तो हमारे टीम का प्रयोग कुछ इस तरह से होगा अगर इंडिया की टीम पहले बैटिंग करने का डिसीजन लेगी। लेकिन दोस्तों हम यहाँ पे इस तरह से टीम नहीं बनाने वाले, हम जो टीम बनाएंगे दोस्तों यहाँ पे हम <clears throat> इस तरह से टीम बनाएंगे, लेकिन टॉस के बाद हमारी टीम फाइनल होगी।
दोस्तों माई इलेवन सर्कल आपकी जो बात करेंगे दोस्तों तो माई इलेवन सर्कल ऐप पे आपको एसयूवी कार जीतने का मौका मिलता है डेली, साथ ही साथ बीस परसेंट आपको एक्स्ट्रा कैश मिलता है। और दोस्तों यहाँ पे बता दूं कि जो विनर है चिराग कुमार प्रजापति जो कि गुजरात के रहने वाले हैं, इन्होंने एसयूवी कार विन किया। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप भी विन कर सकते हैं दोस्तों। तो माई इलेवन सर्कल ऐप की जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दिए, साथ ही साथ comment सेक्शन में दिए। फाइनल टीम दोस्तों आपको हमारी Telegram Channel पे मिलेगी। Telegram Channel की लिंक दोस्तों आपको comment सेक्शन में दी, आप जाएंगे फर्स्ट comment पे क्लिक करोगे तो आपके सामने Telegram Channel की लिंक ओपन होगी। दोस्तों लिंक पे क्लिक करके आप सीधा हमारे Telegram Channel पे ज्वाइन हो सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करना और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके आप जो बेल आइकन पर क्लिक जरूर करना, ताकि जब भी कोई नया वीडियो सबसे पहले आपको पता चले। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए thank you for watching guys, bye bye.